वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंज कैसे हैं आप लोग यह देखिए सुबह सुबह नव्य आप गुड मॉर्निंग गोलने आ गई हैं से गुड मॉर्निंग बिटाएं एड मॉर्निंग आज अच्छा सा वेदर है दूप भी पूरी तेज तिकी नहीं निकली है लेकिन हाँ ऐसे अच्छा लग रहा है ना ज्यादा गर्मी है ना ज्यादा ठंडी है मेरे चेरे पर शायद आपको गर्मी सी पसीने दिखाई दे रहे होंगे अच्छली मैं नाष्टा बना के आई हूँ अलू के पराठा और जल्दी नाष्टा करूंगे सात में ही आपको भी दिखाऊंगे और आपको भी चुखाऊंगे चलिए फिर आज चलते हैं आज का व्लॉग आके कंटिन्यू करते हुए let's see say hello say hello hello no no bad menace नवी अभी तक मूड में नहीं आई है शायद अंदर पड़ी चल कदमी कर रहे थी है और चिला रही थी गोदी लो गोदी लो तो मैंने इसे गोदी ले लिया और अब मेरा हाथ दुख रहे है ब्लीज ये लो फ्रेंग्स मेले आई नाश्ता और ये देखो इसने यहां पर अड़ताल कर रखी है और ये चोटे बच्चे को थोड़ा चोटा चोटा दुख भी हो गया है ये लो हां हां दे रही हूं बिटा दे रही हूं एक्चुली हम लोग सुवे सुवे जैसे आपको बताया ह है यहां पर मैं सूरज की रोशने में बैठना चाहते हूं यह देखो यह सारे की रही है यहां ना पकड़ो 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 वो नीचे पर छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे लिविट चलिए फ्रेंड्स कि आप भी आजाए आलू का परांधा खाने मैं शुरू करती ह नवी ने अपना विनिश कर लिया यह लो और देते हैं आज फ्रेंड्स हमारे नवी का जो जूला है वो सुबह जूलाते जूलाते अचानक से उपर से इसकी रसी तूट गई और वो जूला धडाम से गिर गया गनीमत ही की मैं पास में थी और जूले को धीरे धीरे हिला रही थी तो कोई चओड तो नहीं आई क्योंकि जूले की जो गदियां हैं वो काफी मोटी अच्छी सी हैं तो पेडिंग अच्छी है उसकी और फिर उसको पूरे को अच्छे से खोल करके रसी को फिर से मैंने ठीक से लगाया और इस सारे प्रोसेस में ज्यादा टाइम तो नहीं लगा लेकिन हां एजीली मैंने उसको ठीक कर दिया क्योंकि बिना जूले के नहीं चलता है छोटे बच्चे का घर में अगर छोटा बच्चा है तो और प्लीज बिस्तर पे जो भी कपड़े फैले हुए है उसको अवोइड करना बस वो सुबे सुबे मैं जो पहले के धुले हुए थे रसी पे वो उतार के लाई थी और उन्हें रखा था पहले वालों को और इस तरह प्रेंट्स मेरी फ्रेंट्स बैलकनी के फ्रेंट साइब के जो गंबले है उनके पौदों के इस तरह से बातिप में शांदार ना के शांदार ले एंदर एक दंद आ गया इतने दिनों से कि हम गर्मी मर रहे हैं अब मैसूस हो रहा है कि वास्ता में सावन आ गया है और अब यहां पर देखिए अपनी घर की दिवारों को भी और अच्छे से साफ कर रहे हैं पानी दी उसको इकठा करके मग्ये से फैक फैंक करके दिवारों को दो रहे हैं आपने अगर नोटिस किया हो तो पेड़ पे कुछ बच्चों ने जूले लगा रखे हैं देखिए इस जैसे लग रहा है कि सावन के जूले भी आ गए हैं बच्चे पूरा पूरा लुफ लुफ उठा रहे हैं आज कल इतना ट्रेंड में नहीं है यह चीज पहले बहुत शौक हुआ करता था जैसे ही सावन आते थे तो सावन के जूले डल जाया करते थे लोग बहुत आनन लेते आज में हमें इस तरह की छोड़ी छोटी आक्टिविटिस जरूर करने चाहिए अब यह बदमाश लड़की इस चेर को देखो घसीट करके कूलर के पास लाई है और पूरा श्रम कर रही है चड़ने के लिए जबकि इसके दुख से हमने सारी चेर सोल्टी पल्टी रखी हु अब यह सारे ओपरेशन सीखना जाती है बटा हम कर दिया करेंगे तुझे कुछ करवाना वो मुझे बता दिया कर खुदी करेंगी है क्या कर रहा है चोटा बचा हाँ नवी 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 हाँ क्या बता है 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 चलो चलो उतरेंगे आजा आओ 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 येस हमाम मम्म स्कूर और और यह को न replied ६ cu फ्रम कि उव्वी को नीच सी थे पर किनले अ फिल्कुल सही ये बची बहुत बाध माशी करते हैं अभ बताओ किसने कअ दावार चारणे के लियर वह आलियर बलो बोलो बोलो कर dairy है अजा Ojai अच्छा जिस्पिध कर दो है अप्रेंगर को सफिक यह पिर से मही जाएंगी फ़िर दोज्ट्ग यह कुद्ध मुश्कीली यह अभी यह बत्चा भूत नेर्जी होती है्सवाइंथ इस सिरक्ष्ठ देखो बोड़ी में, चलो ममा इसको दूर कर देंगे, अब बोलो, अब बोलो, अब बोलो, हाँ, चिडारी है, रुख, उदमाश लड़की, पिट्टी हो जाएगी, हाँ, और इसको उतरना भी आ गया है, पहले पहले उतरनी पाती थी, तो चिलाती थी लटकर के, अब बढ़ होगी है, तो पह नीचे लग जाते हैं, चली फ्रेंक्स, आज का ये व्लोग इंपर खतम करती हूँ, होप आपको पसंद आया होगा, जल्दी एक नए व्लोग में, आप से फिर मिलते हैं, तब तक के लिए, बाबाए, हाँ, ये लो, जी ये भी बाइबाए, बोले आईए, सिबाए, आप एकसेप्ट कर देजी, सिबाए, बोलो